हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर टेन और क्वेश्चन नंबर टेन जो है इस एक्सरसाइज का सबसे इजी क्वेश्चन बोल सकते हो आप इसको, क्योंकि ये क्वेश्चन सेम बेस्ड है जो हमने करा था क्वेश्चन नंबर सेकंड और question number third, same to same बच्चों उसकी फोटोकॉपी है। तो देखिए इसका ध्यान से सॉल्यूशन। इसमें क्वेश्चन में जो कहा है, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। कहा है सिद्ध कीजिए कि किसी बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण स्पर्श बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड द्वारा केंद्र पर आंतरित कोण का संपूरक होता है। कहाँ से निकल के गया बच्चों? ये ऊपर से निकल के गया। क्यों? क्योंकि सिर्फ हमने क्वेश्चन पढ़ा है। जब इसको चित्र से समझेंगे तो चित्र को बनाते ही जैसे ही मैं बनाऊंगा आपके माइंड में आ जाएगा कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसमें जैसे जैसे क्वेश्चन में किसी बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा है, तो सबसे पहले एक वृत्त बना लेते हैं। वृत्त के बाहर हम एक बिंदु ले लेते हैं, इस पर हम स्पर्श रेखाओं की रचना कर देते हैं। ठीक है, ये हमने स्पर्श रेखा बना दी। इस स्पर्श रेखा को नाम दे देते हैं हम ए, इसको नाम दे देते हैं बी। अब वृत्त है तो इसका केंद्र भी होगा ओ। अब यहाँ पे एक काम हमने क्या करना है, हमने यहाँ से मिलाया किसको, हमने मिलाया बी और ए को मिला दिया। अब क्वेश्चन में ये कहा है कि सिद्ध कीजिए कि ये जो एंगल ओ है और ये जो एंगल बनेगा इसको हम नाम दे देते हैं ए बी बना दिया, इसको हम नाम दे देते हैं पी। ठीक है, तो हमें ये बताना है इस क्वेश्चन में कि जो एंगल ओ और एंगल पी है इन दोनों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है। यानी ये दोनों कोण क्या होते हैं, संपूरक कोण होते हैं। अब आपको पता है कि संपूरक कोण का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है। क्वेश्चन को दोबारा से समझते हैं कि बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा है। बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखा, देखो बाहर बिंदु पी, इस पर हमने वृत्त पर स्पर्श रेखा खींची पी बी और पी ए। खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण यानी ये वाला। फिर है स्पर्श बिंदु को मिलाने वाले, स्पर्श बिंदु को मिलाने वाला रेखाखंड यानी बी ए और ओ ए, ठीक है, द्वारा केंद्र पर आंतरित कोण, केंद्र पर आंतरित कोण क्या होता है, संपूरक कोण होता है। यानी ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल क्या होना चाहिए, एक सौ अस्सी के बराबर होना चाहिए। तो सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे कि पी ए व पी बी दो स्पर्श रेखाएं हैं जो केंद्र ओ पर आंतरित है, आंतरित है। ठीक है, फिर हमने यहाँ पे किया ओ बी व ओ ए को मिलाया। ठीक है, क्योंकि ये देखो ये तो स्पर्श रेखा है, ओ बी और ओ ए को हमने मिला दिया। अब यहाँ देखो एक चतुर्भुज का, चतुर्भुज का निर्माण हो रहा होगा, एक दो तीन चार भुजाएं बन रही है। अब चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है, कितना होता है बच्चों, तीन सौ साठ। तो लिखना आ, हम जानते हैं हम जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग बराबर कितना, 360। अब चार कोण कौन कौन से हैं, बी पी ए ओ। तो यहाँ से लिख लेंगे angle B plus angle O plus angle A plus angle P बराबर में कितना, 360। अब हमको इसमें से कोई भी एंगल अभी तक पता नहीं है। तो बच्चों एक प्रमेय आपने पढ़ी होगी, कौन सी, एक बार मैं पढ़ देता हूँ आपको प्रमेय, इसमें पढ़ के बता देता हूँ। प्रमेय आपने पढ़ी थी, कहाँ गई बच्चों प्रमेय, दस दशमलव दो। ये तो है कि बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाइयाँ बराबर होती है, वो तो हमको पता है। एक हमने प्रमेय पढ़ी थी दस दशमलव एक, ये इसमें कहा है वृत्त के किसी बिंदु पर, अगर इसमें देखता हूँ, हाँ ये है, वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है, यानी ये जो OB है वो लंब होगा किस पर, BP पर। ऐसे ही जो OA है वो होगा किस पर, AP पर। ठीक है, तो यहाँ हम लिखेंगे कि OB लंब है किस पर, BP पर, BP पर, व OA लंब है हमारा किस पर, AP पर। जब ये लंब हो जाएगा तो जो हमारा एंगल B होगा वो हो जाएगा हमारा कितना, 90 डिग्री, और एंगल A हो जाएगा हमारा कितना, 90 डिग्री। ठीक है, तो अब देखो हमारे पास दो एंगल मिल गए, यानी B और A मिल गया। कैसे, हमें पता है, अभी हमने प्रमेय पढ़ी दस दशमलव एक, तो यहाँ से हम लिख देंगे प्रमेय दस दशमलव एक से। ठीक है, बट आपने इस पूरे प्रमेय को याद करना और उस प्रमेय को यहाँ पर लिखना है, तो ये आपकी बुक में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप इसको पूरा नोट कर देना। तो अब हमें यहाँ से दो एंगल मिल गए, जब एंगल मिल गए इनका मान रख देते हैं हम यहाँ पे, तो यहाँ से एंगल बी का मान रख देते हैं हम कितना, 90 plus angle O, angle A का मान 90 प्लस एंगल पी बराबर कितना, 360। एक चीज़ यहाँ हम लिख लेते हैं ऊपर कि सिद्ध करना है, सिद्ध करना है कौन से, एंगल ओ और एंगल पी को संपूरक दिखाना है, यानी angle O plus angle P बराबर कितना, 180 डिग्री सिद्ध करना है। तो ऐसे 90 प्लस 90 कितना हो जाएगा, 180, बचेगा क्या, angle O plus angle P बराबर में कितना, 360। तो angle O plus angle P बराबर देखो 180, राइट में जाएगा आ जाएगा किसमें, माइनस में, तो आ जाएगा कितना 180। 360 माइनस 180 करेंगे कितना आ जाएगा 180। तो angle O plus angle P बराबर कितना 180। तो यही चीज़ हमको सिद्ध करनी थी। तो लास्ट में हम क्या लिखेंगे कि इसमें देखो पूरी एक लाइन, लंबी लाइन आएगी, वो मैं बता देता हूँ, लास्ट में आप लोग लिख देना।
यहाँ पे लिख देना कि रेखाखंड द्वारा केंद्र पर आंतरिक कोण क्या होता है, सम्पूरक कोण होता है। जो चीज़ बच्चों क्वेश्चन में बोली थी सिद्ध करने के लिए, आपने बस ये हटा देना है कि किसी सिद्ध कीजिए को हटा देना है, बाकी पूरा नोट कर देना है कि किसी बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण स्पर्श बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड द्वारा केंद्र पर आंतरिक कोण का सम्पूरक होता है। तो ये हो गया बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर टेन भी कंप्लीट।